उन्नाव के एक स्कूल में बच्चों से स्कूल की सावसफाई ज़ाड़ो लगवाने बरतन धुलवाने का मामला सामने आया वहीं परिजनों ने और बच्चों ने पूरे मामले के जिकायत डीम अपूर्वा दुबे से की परिजनों का आरोप है कि उनके बच्चों से ज़ाड़ो लगवाई जाती है घास नुचुआ जाती है और विरोध करने पर बच्चों की पिटाई भी की जाती है वहीं पूरे मामले पर बियसे ने मामले की जाच के आदेश देकर कारिवाही के नीदेश दिये है उन्नाव के सिकंदर पूर कंड ग्लॉप के फते पूर ग्राम के प्रात्मिक विद्याले में पढ़ने वाले कुछ बच्चों के परिजन बच्चों के साथ सिकायत लेकर उन्नाव कलेक्टरेट पहुँचे परिजन और बच्चों ने स्कूल की टीचर के खिलाब सिकायत पत्र डियम अपूर्वा दुर्वे को दिया सिकायत पत्र में आरोप लगाया कि उनके बच्चों से स्कूल पहुंसते ही स्कूल बैक किनारे रखवा दिया जाता है इस्कूल में उनके बच्चों से कहीं घास सुचवाई जाती है तो कहीं उनसे जाडू लबवाई जाती है तो कभी बर्तन भी धुलवाई जाते हैं वई डियम ने इस मामले को संग्यान में लेते हुए भी असे को निर्देशित किया है फिर रिपोर्ट आई पियर्म